हेलो फूडीज़, मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी मेरे लंच की रेसिपी, वो है dal rice kabab. कबाब की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगी क्योंकि ये वाले दाल और राइस में जिसकी मैंने शॉर्ट्स भी बनाई है और इसकी एक फुल वीडियो भी मेरे चैनल पे है, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और ये कबाब की फुल रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। होप आपको रेसिपी अच्छी लगे। अगर आप इसी तरह से मेरी रेसिपीज़ ट्राई करते हैं तो कमेंट्स के ज़रिए मुझे बताइए आपकी रेसिपी कैसी बनी। ऐसी मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए मुझे फॉलो कर लें फेसबुक, इंस्टाग्राम या यूट्यूब पे। यूट्यूब पे मेरी दो चैनल है, फर्स्ट चैनल मेरी बेकिंग की है और सेकंड चैनल ये वाली। होप आपको आज की रेसिपी पसंद आए। एक बोल में ले लेंगे हम करीबन फाइव हंड्रेड जितना कीमा, जिसे अच्छे से मैंने धो के एक बोल में ले लिया है। इसमें डालेंगे हम प्याज और धनिया, साथ में रूटीन मसाले जिसमें मैंने लिया है dhaniya powder, लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च, हल्दी पाउडर और garam masala. स्वाद अनुसार इसमें डाल दें नमक। और अब मैं इसमें एक और मसाला पीसूंगी जो है हरी मिर्च, थोड़ी सी garlic यानी लहसुन और ज़ीरा। तीनों को बिना पानी के अच्छे से पीस लेंगे। पहले हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल ताकि हमारा जो मिक्सचर है वो ड्राई ना बने, मैरिनेशन है वो। और इसके बाद ये वाला मसाला, अगर आपको हरी मिर्च पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अब सारी चीज़ों को हम हाथ से अच्छे से मिक्स करके ये मैरिनेशन को साइड में रख देंगे। ये मैरिनेशन आप पहले भी करके रख सकते हैं। बाइंडिंग के लिए इसमें डाल दें अंडा। मैंने इसमें सिर्फ एक अंडा डाला है, आप चाहे तो ये मिक्सचर में दो अंडे डाल सकते हैं। मैं बाद में एक और अंडे का इस्तेमाल करूँगी, इसलिए मैंने सिर्फ एक ही अंडा डाला है। अंडा डालने से आपका जो मिक्सचर है वो थोड़ा सा सॉगी हो जाएगा, यानी एकदम सॉफ्ट। तो इसके लिए मैंने डाल दिया है थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स। ये मैंने करीबन पाँच ब्रेड को तवे पे गरम करके अच्छे से मिक्सी में चला लिया है, यानी बन गया हमारा ब्रेड क्रम्स। आपके पास जो भी ब्रेड हो, मेरे पास ये ब्राउन ब्रेड थे तो मैंने उसका इस्तेमाल किया है। अब ये मिक्सचर हमारा रेडी हो चुका है तो इसे हम साइड में लगा देंगे। इसे आप बना के फ्रिज में भी रख सकते हैं। इसके बाद भी जब मेहमान आए या जब इंस्टेंट बनाने हो तब भी आप इसके इस तरह से कबाब बना सकते हैं। और अब मैंने ये मिक्सचर में से ये बॉल्स यानी कबाब के शेप बना दिए हैं। और अब मैंने सिर्फ एक कटोरी में ले लिया है एक अंडा। आप जितनी क्वांटिटी में बना रहे हैं उतने आप eggs का इस्तेमाल कर रहे हैं। मैंने सिर्फ एक अंडा लिया है। और जो बाहर वाला हिस्सा होता है जिसे मैं कोट करूँगी सूजी के साथ यानी रवा, मुझे ऐसे क्रिस्पी बहुत पसंद है। जो आउटर लेयर होगी ना ये सूजी की वजह से बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। तो बस इसे इस तरह से सूजी में रोल करके साइड में रख दें। और जब भी फ्राई करना हो अंडे में डिप करके आप इसे डीप फ्राई कर सकते हैं। इससे बनेंगे हमारे बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही अंदर से बहुत ही सॉफ्ट और बाहर से एकदम क्रिस्पी। हल्के से क्रिस्पी बनेंगे ऑब्वियसली, लेकिन सूजी की वजह से इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। आप चाहे तो सूजी को स्किप करके सिर्फ अंडा इसमें डाल के डायरेक्टली भी इसे फ्राई कर सकते हैं। तो ये बन गया हमारे बहुत ही इजी पीजी कबाब, जिसे आप बनाइए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करिए आपको रेसिपी कैसी लगी। इसे अच्छे से ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। और ये देखिए जो उसका कलर है एकदम अच्छा आ गया है। ब्राउन, ज़्यादा ब्राउन ना करें नहीं तो जल जाएगा और अंदर से कीमा हार्ड हो जाएगा। तो ये लीजिए, ये हमारे कबाब्स रेडी है। सारे के सारे आप अच्छे से तेल में से निकाल के एक प्लेट में ले लें। मैं इसे सर्व कर रही हूँ Dal Rice के साथ, जो कि हमारे घर में बहुत ही फ्रीक्वेंटली बनते हैं। आप जो भी चाहे, जिस भी चाहे, रोटी या तो कोई दूसरे करी या किसी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। होप आपको आज की रेसिपी मेरी पसंद आई और आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा।